भारत सरकार रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में तेजी से काम कर रही है और इसके नतीजे भी दिखने शुरू हो चुके हैं। देश ने सितंबर 2024 में 200 गीगावाट का आंकड़ा पार कर लिया है।
रिन्यूएबल एनर्जी के मामले में भारत ने नया मुकाम हासिल कर लिया है। सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी की जारी नए आंकड़ों के मुताबिक भारत में रिन्यूएबल एनर्जी पर बेस्ड बिजली उत्पादन क्षमता ने सितंबर 2024 में 200 गीगावाट का आंकड़ा पार कर लिया है। आंकड़ों के मुताबिक कुल रिन्यूएबल एनर्जी उत्पादन दो लाख एक हजार चार सौ सत्तावन दशमलव नौ एक मेगावाट तक पहुंच गया है, जिसमें से नब्बे हजार सात सौ बासठ मेगावाट solar energy और सैंतालीस हजार तीन सौ तिरसठ मेगावाट विंड एनर्जी का उत्पादन शामिल है। बिजली उत्पादन के मामले में राजस्थान इकतीस दशमलव पाँच गीगावाट बिजली के साथ पहले स्थान पर है। इसके बाद अट्ठाईस दशमलव तीन गीगावाट बिजली उत्पादन कर गुजरात दूसरे नंबर पर और तेईस दशमलव सात गीगावाट के साथ तमिलनाडु तीसरे स्थान पर है और लिस्ट में कर्नाटक का नाम बाईस दशमलव तीन गीगावाट बिजली उत्पादन के साथ चौथे स्थान पर है। दुनिया भर में रिन्यूएबल एनर्जी परियोजनाओं की संख्या बढ़ रही है। ग्लोबल स्तर पर 2030 तक रिन्यूएबल एनर्जी क्षमता को तीन गुना करने के लक्ष्य तक पहुंचने के लिए ये पर्याप्त नहीं है। 2030 तक ग्लोबल रिन्यूएबल एनर्जी क्षमता 11,000 गीगावाट होनी चाहिए।